चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी की ओर से BA BSc BCom part two के स्टूडेंट के बारे में, जिनका परीक्षा अभी प्रैक्टिकल समाप्त होने वाला है। यानी दोस्तों आज आप लोग का प्रैक्टिकल एग्जाम समाप्त हो जाएगा। दोस्तों अब बात आई फाइनल एग्जाम डेट की, उसका भी डेट जारी कर दिया है, अब शेड्यूल जारी हो जाएगा। दोस्तों क्या है सारा इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में आप सभी लोग को बताने वाले हैं। तो चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए दोस्तों सबसे पहली बात करूं मैं यहाँ पे जो स्टूडेंट BA BSc bcom के स्टूडेंट थे, लेकिन दोस्तों आपको पता होना चाहिए bcom में आपको प्रैक्टिकल नहीं होता है। BA BSc के स्टूडेंट ने अभी तक प्रैक्टिकल दे दिया है और जिनका है वो आज लास्ट डेट है। तो दोस्तों 22 तक आप लोग जब दे देते हैं पार्ट वन का यहाँ पे प्रैक्टिकल लेता है। इसके बाद दोस्तों आपका शेड्यूल जारी किया जाएगा, यानी पार्ट टू वाले स्टूडेंट का परीक्षा शेड्यूल जारी किया जाएगा, क्योंकि दोस्तों पहले भी जारी किया गया था, जैसे कि आप सभी लोग को भी पता होगा। तो दोस्तों उस हिसाब से अब तो नहीं हो सका, लेकिन दोस्तों जब लॉकडाउन लग गई उसके बाद दोस्तों फिर से अभी शेड्यूल यूनिवर्सिटी बना रही है, अब जल्द ही जारी होगा। दोस्तों परीक्षा शेड्यूल जल्द ही जारी कर दिया जाएगा, आपको पता है फाइनल डेट भी जारी कर दिया गया है। पार्ट टू वाले स्टूडेंट के लिए जो फाइनल वो 25 नवंबर है, यानी आज 22 अक्टूबर है और आप सभी लोग का 25 नवंबर से फाइनली एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा, यानी फाइनल जो एग्जाम है यानी थ्योरी पेपर का वो आप लोग का स्टार्ट हो जाएगा। फिर से मैं एक बार आप सभी लोग को समझाना चाहता हूँ, जो स्टूडेंट सोच रहे होंगे कि ऑब्जेक्टिव टाइप बेसिस क्वेश्चन से एग्जाम होगा, तो सबसे पहले मैं आप सभी लोग को बता दूं, अगर आपका ऑनर्स पेपर है, जो भी आपका ऑनर्स पेपर है, ba हो से हो या bsc से हो या bcom से हो, किसी भी आप किसी भी कोर्स से ग्रेजुएशन कर रहे हैं, तो आपका जो ऑनर्स सब्जेक्ट होगा, जिसमें आप लोग पिछले वर्ष जो दिए थे ऑनर्स पेपर में, यानी लिखित और साथ ही ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, उसी तरह से आपको यानी लॉन्ग शॉर्ट क्वेश्चन का आंसर देना है। लेकिन दोस्तों आपका जो सब्सिडरी पेपर है, उस सब्सिडरी पेपर में इस बार आपको यहाँ पे लॉन्ग क्वेश्चन शॉर्ट क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, ओनली आपको ऑब्जेक्टिव टाइप बेसिस क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो दोस्तों ये बात को ध्यान में रखते हुए आप लोग अपना तैयारी जल्द से जल्द कीजिए। और दोस्तों इस पे किसी भी प्रकार का इन्फॉर्मेशन आता है तो मैं आप सभी लोग को बता देता हूँ। वैसे मैं दोस्तों बता दूँ तो फाइनल जो एग्जाम डेट जारी किया गया है वो 25 नवंबर है। और साथ ही आप सभी लोग को बता दूं तो छठ पूजा के बाद ही आप लोग का यहाँ पे एग्ज़ाम लेना स्टार्ट कर देगा यूनिवर्सिटी। और इसके बाद दोस्तों जल्द ही जारी हो जाएगा आप लोग का परीक्षा शेड्यूल भी। और दोस्तों किसी भी प्रकार का आप लोग अभी इस बात को समझ नहीं पाए होंगे या किसी भी प्रकार की आपको समस्या है तो आप लोग अपना नीचे कमेंट कीजिए, मैं उसका रिप्लाई देने के लिए तैयार हूँ। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। तब तक के लिए धन्यवाद। फिर मिलते हैं आप सभी लोग से नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। और दोस्तों जो इन्फॉर्मेशन आता है वो इन्फॉर्मेशन लेके आप लोग के बीच आता रहूँगा। तो thank you, फिर मिलते हैं।